हेलो दोस्तों, मैं मयंक कुमार गुप्ता, मेरे python series के दूसरे वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है variables in python. तो आज का हमारा सब टॉपिक्स है what is variable, rules to name a variable, reuse a variable, rules of combining variable and typecasting. तो what is variable? Variable are used to store information to be referenced and used by programs. It can use to hold a value. Every variable can be your name, can be your city name or anything, but have some rules. तो हम अभी तक अगर सी में करते आए हैं, अगर सी में हम लोग कोई भी इंटीजर टाइप variable कैसे बना देते हैं, int x equal to ten ऐसे ही। लेकिन Python में है कि आपको इंट नहीं लगाना है, सिर्फ x equal to ten, ये हमारा टेन जो है ऑटोमेटिकली इंटीजर टाइप x में स्टोर हो रहा है। अगर हमको कोई फ्लोट वैल्यू फ्लोट variable बनाना है तो हमको बस एक डेसिमल देके कुछ भी स्टोर करना होगा, like y equal to ten point five और y equal to ten point zero anything. तो ये हमारा फ्लोट variable बन रहा है y। अगर कोई भी स्ट्रिंग variable बनाना है तो z equal to hello, ये हमारा स्ट्रिंग variable बना। तो आगे देखते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे x equal to ten, we are storing into variable x the integer value y, x equal to fifty point zero, we are storing float value fifty point zero into variable y, and z is equal to my name is Ram. Here we are storing string my name is Ram into variable z. तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है rules to name a variable. So there are some rules for naming a variable. First, a variable name must start with a letter or the underscore character. तो हम लोग का variable नेम हमेशा किसी भी लेटर से स्टार्ट होगा या फिर अंडरस्कोर कैरेक्टर से होगा। लाइक यहाँ पर अगर हम राम इक्वल टू ट्वेंटी दे दिए ये सही है, लेकिन अगर आप अंडरस्कोर भी देते हैं तो ये भी सही है। हमारा पहला रूल यही कहता है, अगर आपका कोई भी variable नेम कोई लेटर से, अल्फ़ाबेट लेटर से या फिर अंडरस्कोर कैरेक्टर से अगर शुरू है तो सही है। हमारा रूल्स टू है कि a variable name can not start with a number. तो हम लोग कभी भी किसी भी variable का नाम किसी भी नंबर से शुरू नहीं कर सकते, like five Ram is equal to twenty. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंटैक्स एरर आ रहा है, इनवैलिड सिंटैक्स। अगला रूल है a variable name can only contain alpha numeric character and underscore. तो alpha numeric character A to Z and zero to nine. तो अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर मतलब अगर हम लोग राम टेन दिए ये सही होगा, लेकिन यही अगर हम लोग टेन राम कर दें ये गलत हो जाएगा। स्टार्ट में नहीं होना चाहिए, लेकिन आप बाद में दे सकते हैं नंबर को।
देखिए Ram ten equal to twenty, ये सही है हमारा। अगर हम लोग यही अगर अंडर स्कोर राम ये राम टेन कर दें तब भी ये सही है, और अगर हम लोग राम डॉट टेन कर दें ये हमारा गलत है, क्योंकि हमको मेरा डॉट कॉमा ये सब चीज़ जितना भी अगर आप variable का नाम में अगर डाल दीजिएगा वो सारा एरर हो जाएगा। ठीक है। Variable names are case sensitive. हमारा variable नेम जो है वो केस सेंसिटिव होता है। लाइक यहाँ पर राम इक्वल टू ट्वेंटी है, अगर हम रा, राम को अपर केस में लिख दें राम फोर्टी, तो अगर हम लोग ये दोनों को अगर प्रिंट कराएं तो ये हमारा दोनों आउटपुट अलग हो जाएगा, दोनों अलग है। जैसा कि आप देख सकते हैं print Ram twenty, print Ram forty, तो इसलिए दोनों के दोनों केस सेंसिटिव। अगर राम अगर हम छोटा लिखे हैं तो वो अलग है, राम अगर हम लोग उसको अपर केस में लिखे हैं तो वो अलग है। उसके बाद how to reuse a variable. हम लोग किसी भी variable को बहुत बार यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर अभी हम डालें x लिखें x equal to ten, अगर हम यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं प्रिंट x, तो हमारा आउटपुट आ रहा है टेन। अगर अभी हम लिखें x equals to fifteen point three, अब हम इसको प्रिंट कर रहे हैं तो हमारा आउटपुट आ रहा है फिफ्टीन पॉइंट थ्री। तो हम लोग पहले x को इंटीजर लिए थे, फिर x को हम लोग फ्लोट कर दे रहे हैं, तो इससे हमारा कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। अगर हम लोग x को फिर लिख दें हेलो इंडिया, तो अब हमारा आउटपुट है हेलो इंडिया। तो हम लोग किसी भी डेटा टाइप में जा रहे हैं, पहले x हमारा इंटीजर था, फिर x हम हमारा फ्लोट हुआ, फिर x हमारा स्ट्रिंग हुआ, तो हम लोग आराम से किसी भी variable को रीयूज़ कर सकते हैं अलग अलग डेटा टाइप में। Rules of combining variables. तो हमारा पहला रूल है we can not combine string and integer directly. तो देखते हैं यहाँ पे करके, सपोज इसको हम लोग पहले मिटा देते हैं और एक वाई ले रहे हैं जिसमें कि हम एक इंटीजर वैल्यू दे रहे हैं टेन। तो पहला रूल था हमारा we can not combine string and integer directly. तो कम कॉन्कैटिनेशन के लिए, कम्बाइनेशन के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, प्लस सिंबल। तो x plus Y हमारा एरर दे रहा है, type error must be string, तो हमारा ये गलत हो गया। उसके बाद अगला क्या है, we can not combine string and float directly. तो उसी तरह अगर हम टेन को टेन पॉइंट फाइव कर देते हैं, फिर से रन करते हैं, तो हमारा आउटपुट फिर से एरर आ रहा है।
और अगर तीसरा पॉइंट देखते हैं, but we can combine integer and float directly. अब हम लोग क्या करते हैं कि x को हम लोग इंटीजर कुछ ले ले रहे हैं ट्वेल्व, ठीक है, तो हमारा x twelve है, y का वैल्यू टेन पॉइंट फाइव है। तो अब हम लोग उसको कंबाइन करते हैं, देख सकते हैं आप ये समेशन हो रहा है twelve plus ten point five twenty two point five, जो कि एक फ्लोट वैल्यू आ रहा है। तो हमारा स्ट्रिंग और इंटीजर कंबाइन नहीं हो पाया, फ्लोट और स्ट्रिंग कंबाइन नहीं हो पाया, लेकिन हमारा इंटीजर और फ्लोट कंबाइन हो पाया, वो सम हो गया। तो स्ट्रिंग और इंटीजर को कंबाइन करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उसको Typecasting करेंगे। तो to combine string and integer we can do typecasting. So we will convert integer into string by putting the integer variable into string function, and same process is required for converting float to string. तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब सपोज हमारा x का वैल्यू अगर कर दें my name, sorry my name नहीं, my age, okay, तो my age, अब हम क्या करना चाहते हैं कि x और y को कॉन्कैटिनेट करना चाहते हैं, तो चूंकि अभी नहीं हो रहा है, इसको टेन कर देते हैं ताकि ये एक इंटीजर है। तो हम लोग क्या करेंगे, y को कॉन्कैटिनेट करेंगे स्ट्रिंग फंक्शन के थ्रू। तो हम y के आगे पीछे y को स्ट्रिंग फंक्शन के अंदर डाल देते हैं। अब देखिए हमारा आउटपुट आ रहा है my age ten. इसी तरह हम लोग फ्लोट को भी कर सकते हैं। अगर y को हम लोग कर दें टेन पॉइंट फाइव, अब इसको कॉन्कैटिनेट करें तो फिर हमारा हो जाएगा ten point my age ten point five. तो हम लोग Typecasting देख लिए, हम लोग रीयूज a variable देख लिए, what is variable देख लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो पे ज़रूर लाइक कमेंट करें और हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.